नमस्कार स्वागत है आपका कैपिटल टीवी में यूपी में कोरोना के खिलाफ जंग में सीएम योगी युदुस्तर पर काम कर रहे हैं इस बीच सीएम योगी ने कोरोना संकट में जीजान से काम पर लगे पत्रकारों के लिए बड़ा एलान किया है जिसके तहट यूपी में पत्रकारों को प्राथ मिक्ता के साथ फ्री वैक्सीन दी जाएगी और अलग वैक्सिनेशन सेंटर बनाए जाएंगे इस रपोर्ट में देखिए यूपी में सीएम योगी सक्ती के साथ कोरोना के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं तेजी से पैर पसार रहे कोरोना पर लगाम के लिए बैठके कर लगतार रणनीती बना रहे हैं इस बीच सीएम योगी ने लखनों में टीम नाइन के साथ बैठक की और मीडिया कर्मियों के सासाथ उनके परिवारों के वैक्सिनेशन के लिए बड़ा फैसला लिया सीएम योगी ने बैठक में कहा कि यूबी में पत्रकारों उनके परिवार के लोगों को प्रात्मिक्ता के आधार पर कोरोना वैक्सिन लगेगी पत्रकारों के लिए अलग वैक्सिनेशन सेंटर बनाए जाएंगे इसके अलावा मीडिया दफ्तरों में भी पत्रकारों को कोरोना वैक्सीन लगेगी CM योगी का मीडिया कर्मियों को लेकर लिया गया ये फैसला बेहद एहम है क्योंकि कोरोना संकट में मीडिया कर्मी पूरी जीजान से काम पर लगे हुए हैं तो वहीं कई मीडिया कर्मी इस कोरोना की चपेट में आकर जान भी गवा चुके हैं। जिसे देखते हुए CM योगी ने अब सक्ती से कदम उठाते हुए राजे में वैक्सिनेशन भी तेज कर दिया है। यूपी के मुख्य सचीर स्वास्ते अमित मोहन प्रशाद ने बताया कि पहली चरण में एक करोड टीका मिला है जिसे उन शहरों में लगाया जा रहा है जहां एक्टिव केसिस की संख्या 9000 से जादा है। पहले चरण में जिन साथ शहरों में टीका करण अभ्यान शुरू किया गया है उन में राजदानी लकनों के साथ कानपूर, नगर, प्रियाग, राजवारांटसी, गोरकपूर, मेरट और बरेली शामिल है। जल्धी पूरे यूपी में तेजी से वैक्सिनेशन शुरू हो जाएगा। बता दे कि यूपी में पिछले 24 गंटे में कोरोना वाइरस से 288 संक्रिमतों की मौत हुई है। जबकि 39,192 नए केस सामने आए है। यूपी में अब कुल संक्रिमतों की संक्या बढ़कर 13,42,413 हो गई है। तो महीं पिछले 24 गंटे में 38,887 मरीज ठीक होकर घर लोटे हैं। अभी तक राजे में 10,43,134 कोरोना के मरीज कून रूप से स्वास्त हो चुके हैं। यूपी में पिछले 24 गंटे में 29,92 नए केस सामने आए हैं। जबकि 288 लोगों की मौत होई है। कोरोना की चेन तोड़ने के लिए CME योगी ने यूपी में लॉकडाउन भी लगा दिया है। साथ ही वैक्सिनेशन भी तेज कर दिया है। अब पत्रकारों के लिए भी योगी सरकार ने पहल करते हुए फ्री वैक्सिन लगवाने और अलग सेंटर बनाने का एलान किया है। इस खबर में फिलाल इतना ही बने रहे हैं कैपिटल टीवी के साथ। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुचती रहे। आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते तुमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया।